प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 अक्टूबर को Ujjain में महाकालेश्वर मंदिर कॉरिडोर का उद्घाटन करेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सोमवार को कॉरिडोर का विजिट करने के बाद मीडिया से चर्चा के दौरान पीएम के दौरे की जानकारी दी। दरअसल Ujjain के महाकालेश्वर मंदिर विस्तारीकरण योजना के तहत प्रथम चरण का कार्य पूरा हो गया है। इसका उद्घाटन पूर्व में होना था, लेकिन नगर निकाय चुनाव की वजह से आचार संहिता लागू हो गई थी, जिसके कारण यह उद्घाटन टल गया था। एक बार फिर उद्घाटन की तारीख तय हुई है। अब 11 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Ujjain में प्रथम चरण के कार्यों का उद्घाटन करेंगे। महाकालेश्वर मंदिर विस्तारीकरण योजना के तहत पूरे परिसर को 10 गुना ज्यादा बड़ा बना दिया गया है। सोमवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूरे परिसर का दौरा किया और अधूरे कार्य को शीघ्र पूर्ण करने के निर्देश दिए। उन्होंने मीडिया से चर्चा के दौरान कहा कि 11 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रथम चरण के कार्यों का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद यह आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया जाएगा। Ujjain में PM MODI आम सभा को भी संबोधित करने वाले हैं, जिसे लेकर भी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। महाकालेश्वर मंदिर परिसर का विस्तारीकरण होने के बाद अब श्रद्धालुओं को काफी सुविधा मिलने वाली है। परिसर में बैठने की काफी जगह बन गई है। इसके अलावा पूरे परिसर को घूमने में लगभग दो घंटे से अधिक का वक्त लगेगा। परिसर में धार्मिक आस्था का पूरा ध्यान रखा गया है। पूरे परिसर में भगवान शिव के अलग अलग स्वरूप के दर्शन भी मूर्तियों के माध्यम से हो रहे हैं। इसके अलावा दीवारों पर श्लोक भी लिखे गए हैं। श्रद्धालुओं की सुविधा को देखते हुए विशाल पार्किंग भी बनाई गई है। IANS की रिपोर्ट।